नमस्कार बच्चों आज दिनांत 9 जुलाई वर्स 2021 हम लोग मैप्स का ये सेकेंड चेटर कर रहे हैं समांतर रेखा दता तरियक रेखा और पिछले वीडियो में मैं आपको तीन तक के सवाल हल करके दिखाए थे वीडियो में इस बार में आपको ये चौथा सवाल करके ने ए तक किया था लेकिन इसको सौल नहीं किया था तो मैं इससे सौल करके दिखाता हूं कि यहां पर क्या दिया है रेखा ए और रेखा बीच अमांतर है यहां आयरे एक खोड़ कम आप 105 दिगरी दिया है हमें एकस य और जेड के मान गयाद करने है तो यह तो बहुत आसान सवाल इसके बाद में एक तिर्यक रेखा है, L एक तिर्यक रेखा है, तो अपने नोड़ बुक में भी मैं L तीरियक रेखा बना रहा हूँ ये तीरियक रेखा L हो गया इस कोन का माप 105 डिगरी दिया है किताब में यहाँ पर और ये कोन X दिया है तो यहाँ नोड़ बुक में भी इस कोन को मैं X बना दे रहा हूँ फिर ये कोन Y है तो यहाँ पर भी ये कोण Y हो गया और पिर ये कोण Z है तो हमें यहाँ पर ये Z बनाना है आपको याद होगा पिछले वीडियो में ही मैंने आपको समझाया था कि तीन तरह की आकरतियां आपको देखना है एक तो F जैसा आकार दो कोण मिलके F जैसा बने तो संगत कोण और यदि रेखाएं समांतर होते हैं तो संगत कोण सरवांगसम होते हैं Z जैसा आकार अगर बनता है और रेखाएं समांतर भी हो तो ये जो एक ये एक अंतर कोण कहलाते हैं और वो सरवांगसम होते हैं सी जैसा कोई आकार बनता है दो खोनों को मिलाने पर तो उन्हें अंता गोण कहते हैं और यदी रेक्षाएं समांतर हो तो अंता कोणों के मामपों का योग्थर Than 201 होता है फिर मैंने आपको बताया था दो कोण पी जैसा आकार यादी दिखाई दे दो कोणों में तो उन्हें रेखी युगल कोण कहते हैं और इनका युख़ल 180 होता है देखो इसको बुलते हैं संगत कोण संगत इसंगत कोण कहलाता है अब जैसा बन रहा है और यह क्या होता है सर्वांगसम होता है सर्वांगसम अगर रेखा समांतर हो इसे क्या कहते हैं इसे कहते हैं एकांतर कोण जैसा बन रहा है तो एकांतर कोण होता है यह भी सर्वांगसम होता है यह चिन्न से आप लोग परचित होंगे सर्वांगसम के हो की नहीं आप के देखो यह सी जैसा कार बनता है तो हम इसे एंता कोर्ण कहते हैं और यदी रेखाएं समानतर हो तो इनका इनका यूगफल को एक सो अच्छी अंस होता है तर्येटी जैसा कार बन रहा है तो इने रेखी युगल कोण कहते हैं कि रेंखि कि यूगल रूं कहा जाता है और इनका भी योगफल इन दोनों कोड़ों का भी योगफल यानी टोटल 180 अंस होता है फिर मैंने आपके बताया था कि X जैसा आकार बन रहा है दो कोण मिला के X जैसा आकार बन रहा है तो यह जो सामने सामने वाले कोण होते हैं यह जैसे यह और यह यह भी सामने सामने हैं यह भी सामने सामने इन्हें सीरिशा विमुक कोण कहा जाता है सीरिशा विमुक कोण कहा जाता है और यह क्या होता हैं यह भी सर्वांगसम होते हैं तो यह ज़रा स्वांक कर दोने मैंने आपको बता दिया है यह आप लोग य यहीं देखना है कि कौन से आकार बन रहा है किस तरह के कोण है तो ध्यान से देखो हमें क्या ग्याद करना है X ग्याद करना है सबसे पहले X ग्याद करेंगे तो हमको देखना कि कौन सी कोड का माप दिया है इस कोड का माप दिया है फिर आप चेक करिए कि जो कोण ग्याद करना है और जो कोण दिया है उसमें इस तरह की कोई आकरती बन रही है क्या तो देखो ये कोण X ये कोण X है और ये कोण 105 है किस तरह की आकरती बन रही है F जैसा बन रहा है मतलब इस अंगत कोण है तो यहां पर आप लिख सकते हो की x बराबर x बराबर 105 अज कारण संगत को संगत को फिर आप देखो आप हमको x मिल गया आप y ज्याद करना है अब हमको 2 कोड पता है 105 पता है ये भी पता चल गया कि x भी 105 है x भी 105 है ये भी मालूम पड़ गया तो y का संबंद देखना है किसी भी कोड का संबंद उसके साथ देखो जिसका मालूम है तो y का संबंद देखो इन दोनों में से किसी के साथ कुछ बन रहा है ये जो कोड y है ये कोड x या 105 डिगरी इन दोनों के साथ कुछ बन रहा है f f जैसा z जैसा c जैसा t जैसा या एक्स जैसा कुछ बन रहा है किसी के साथ है वाई कि इसा अपलब भी बोलोगे कि कोड़ एक्स और कोड़ वाई मिलके एक्स जैसा कार बना रहे हैं इसलिए ये सेरिशा विमुख कोड़ है उनके माप समान होते हैं तो यहाँ यह X और Y सेरिशा विमुख है इसलिए Y के जो Y का माप होगा वो X के माप के बराबर होगा लेकिन X का माप कितना है X का माप 105 है तो इसलिए Y का माप भी 105 होगा Y किसके बराबर है? X के परंतु X कितना है? परंतु X है 105 दिगरी इसलिए Y भी 105 हो जाएगा इसलिए Y बराबर भी हो जाएगा 105 दिगरी समझे कैसे निकाला X और Y यहाँ यह कारण लिख देना Y और X बराबर क्यों है क्योंकि यह तो यह रिशा वे मुख कोण है तो यह X का मान मिल गया यह Y का मान मिल गया अब बचा क्या Z का मान तो एक, दो, तीन कोड़ पता है तो Z को देखना इन तीनों के साथ किसके साथ संबंद बन रहा है वो देखना है यह रहा कोड Z अब देखो Z और 105 का कुछ संबंद बन रहा है कोड़ यह रहा Z यह रहा 105 Z और 105 मिला के कौन सा कार बना रहा है ती बना रहा है तो इकौन से कोड़ हो गए यह हो गए रेखी उगल कोड़ तो रेखी उगल कोड़ों में क्या संबंद होता है आपस में यह जिनका योगपल 180 होता है तो इसलिए Z और 105 रहाखी उगल कोड़ है इसलिए हम लिख सकते हैं Z प्लस 105 बराबर 180 डिग्री कारण रहाखी उगल कोड़ कि यूगल को है कि अभी क्या को हमको जेड का मान चाहिए तो 105 को हटाना पड़ेगा तो 105 यहां से हटा देंगे तो उसके साथ प्लस भी हट जाएगा तो हो गया 1805 है तो माइनस एक कि इसको अछटा देते हैं वह जब दूसरे साइड चबना चाहिता है उसका चिंग फ्लस का मारेंट कमा अब्स एक सब्सक्रण को अक्सपांच गटाएगे तो कितना अगा है एक सेवंटीफाइड तो इसलिए यहां पर जेड का मान आ गया अपना जेल का मान आ गया 75 degree तो अब तीनों माप मिल गए हमको X कितना मिला X 105 degree मिल गया Y कितना मिला Y भी 105 degree मिल गया और Z कितना मिला Z 75 degree मिल गया तो यह मैंने रिकॉर्ड कर लिया है वीडियो और यह YouTube में भी डाल दूँगा तो आप लोग देख लेना देखते हो कि नहीं मेरा YouTube का वीडियो तो recording on कर रहा हूँ देखो यह पूरा मैं यह सवाल दिखा दे रहा हूँ कैसे हल किया है मैंने और यह record हो रहा है YouTube में जाएगा यह तो आप लोग इसको नोट बूप में अपने लिख लेना लेकिन नोट बूप में लिखते हो ना तो उसको फिर अपने मन से सॉल करने का फ्रयास किया करो केवल नोट बूप में कॉपी कर लेने से ही आपको मैस नहीं आ जाएगा अब चलिए पाच्वा सवाल शुरू करते हैं पाच्वा सवाल यह P, L और Q यह P, L और Q तीन समांतर रिखाई दी गई है हमें एक यहाँ यह कोड कमाप 40 अंज दिया है नीचे एक कोड कमाप 30 अंज दिया है कोड X कमाप ज्याद करो है कोड X यह बड़ा वाला कोड है X तो आप देखो ध्यान से जो बड़ा वाला कोड X है यह दो छोटे छोटे कोड से मिलके बना हुए इन दोनों छोटो कोडों को A और B मान लिया है मैंने हाँ यह छोटा कोड A और यह दूसरा छोटा कोड B तो हम लोग क्या करेंगे पहले A निकालेंगे फिर B निकालेंगे फिर दोनों को प्लस कर देंगे तो X मिल जाएगा बात समझें तो सबसे पहला काम क्या है यह डाइग्राम बना लेना तो रेखा P L और Q बनाता हूं मैं यह रेखा P फिर रेखा Q थोड़ा सा यह साइड में है रेखा Q और नीचे रेखा L रेखा P रेखा L और है रेखा Q खरी की तीरेखा डुचरी करेखा और फिर की तीरेख रेखा Q यह रेखा Q एल की तिर्यक रेखा जहां पर इसका माप चानी शंस दिया है और इस कंड को हमने ए बाद कि नीचे वाला जो है वह फड़ी देर बाद बता वा है मुझा पहले पहले वाला देख लेते हैं तो इस एक अंतर को और यह धिया है कि देखा पी और एल समांतर है तो एक कोंड सर्वांसम होते हैं तो इसलिए कमान 40 दिगरी हो जाएगा तो आप यहां लिख सकते हो कि ए बराबर 40 अंज कारण एक अंतर कोण अब दूसरा नीचे एक और तीर्यक रेखा दिया है यहां पर देखो यह तो यह तो यह तीरियक रेखा अगर बनाओ तो यह तिरियक क्रेखा हो गई रेखा एल और क्यू की तिर्यक रेखा इसमें इस में इस कोड को नीचे जो छोटा कोड बन रहा है इसको हम लोग बी मान लेते हैं कि अच्छा यहां पर उपर एक लाइन लिखनी पड़ेगी मैं भूल गया था लेकना माना कि माना ए तथा बी और जावर क्टी अनुसार अकरति अनुसार है यह एक आतर कोड कई दे कोड काती संस दिया हुआ है एक अंतर कोण जैसा बन रहा है यानि एक अंतर कोण है और रेखाद L और Q समांतर है तो इसलिए B का माप भी तीस अंस हो जाएगा कारण ये भी एक अंतर कोण है अब आक्रति में ये दोनों कोण A और B दोनों कोण मिला के X दिया है ये पूरा कोण यहां से लेकर यहां तक तूरे कोण का माप X है तो अगर हमें X ग्याद करना है तो पहले A और B दोनों को प्लस करना पड़ेगा यहां लिखना पड़ेगा X बराबर A प्लस B इसलिए इसलिए X बराबर A कितना है 40 अंस है तो A के जगे पे 40 आजाएगा और प्लस बी कितना है तीस अंस है तो बी के जगे पर तीस आ जाएगा इसलिए एक्स बराबर आ गया तो यह नया चेट्टर शुरू कर रहे है तीसरा घातां तुथा घनमूल इसमें पिछली कक्षाओं में हमने जो घातां के नियम पढ़े थे वह पहले समझ लो युराज सिंग में इक बंद करो तो यह नियम पहले याद कर लेते तो इसके नियम समझ लेते हैं कि देखो दो गुड़े दो गुड़े दो गुड़े दो कितनी बार है एक दो तीन चार-पांच बार है, तो इसे हम दो घाते-पांच लिखते हैं, ऐसा लिख सकते हैं, यहाँ पर यह जो दो नीचे की संख्या है, इसे आधार कहते हैं, और यह जो पांच ऊपर है, इसे घातांग कहते हैं, तो दो घाते-पांच में दो आधार है, और पांच घातांग है, पर दो घातांक वाली संख्या है लेकिन आधार दोनों का सेम है इधर भी आधार ए है इधर भी आधारे है जब आधार सेम है तो इसका गुड़ा कैसे होता है इस तरह से होता है वो दोनों आधार को एक बार लिखना है और उपर का घात प्लस कर देना है जैसे कि A घाते 5 है इंटू A घाते 3 है तो यह क्या हो जाएगा A घाते 5 प्लस 3 यानिकी 8 ऐसे ही सेकेंड देखो अगर यह गुड़ा के जगे पर बीच में भाग है जब इंटू के जगे पर डिवीजन है तो क्या करना है सेम वही करना है खाली प्लस के जगे पर माइनस आ जाएगा एक कुछ घातां के नियम है जो आपको समझने है बेटा हूँ फिर याद रखना A गुड़े M घाते M है तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं A घाते M, B घाते M यानि M अंदर जाएगा तो दोनों के उपर आ जाएगा चौथा नियम कि आधार कुछ भी हो अगर घात 0 है तो अंसर हमेशा 1 आएगा जहाँ A घाते 0 1 है एक जगे पर कुछ भी रहने दो अगर घात 0 है तो अंसर 1 आएगा हमेशा फिर है देखो A घाते माइनस M है तो उसको हम लोग 1 अपॉन एगाते M लिख सकते हैं फिर देखो A घाते M उसके भी घाते N है वतलब दो दो घात है एक साथ में तो ऐसे में क्या होता है यह ब्रैकेट जब हम खोलते हैं तो M और N इन दोनों घातों का गुड़ा हो जाता है फिर सात्वा देखिए ए बटे M यह उपर के जैसा है जैसे गुड़े में जो घात M है वह दोनों के उपर आता है वैसे अगर भाग भी है तो वहां भी जो घात है दोनों के उपर आ जाता है यह पिछले क्लास की चीज़े हैं इसलिए मैं इसको जल्दी मैं बता दे रहा हूं को कि आप पढ़ चुके हों और A बटे B घाते माइनस M है इस माइनस M को प्लस में करना है तो इसको आप उल्टा कर दो रिवर्स कर दो माइनस M था B अपढ़ एक कर दिया तो M हो जाएगा तो यहारी माइनस चला जाएगा तो इसको वापस उल्टा करो तो फिर माइनस M हो जाएगा अब देखो उससी नियम के अधार पर सवाल कुछ करने है तो अभी अभी मैंने बताया कि घातांक अगर समान है बीच में गु पाई प्लस टू यानिकी सेवन पाई प्लस टू जर सेवन आ जाएगा नेक्स देखो यहां पर भाग है तो यहां क्या लिखोगे तीन घाते क्या अंसर आएगा माइनस होगा तो सेवन माइनस नाइन कितना होता है माइनस टू, वेरी गुड, तीसरा देखिए, तीन घाते चार है, उसके भी घाते पांच है, क्या आएगा यहाँ पर? देखो, डबल घात जब रहेगा, तो गुड़ा हो जाता है, यहाँ प्लस नहीं करना है, प्लस काप करते हैं, जब यह आधार सेम हो, बीच में गुड़ा हो, यहाँ पर तीन घाते चार, फिर इसके भी घाते पांच है, दो बार घात आ गया है, तो यह पांच चौक बीस हो ज क्या होजाएगा, यह माइनस थ्री प्लस थ्री में हो जाएगा, यह फाय घाते तीन आ जाएगा, यह माइनस निकल जाएगा, सिर्फ तीन आएगा here, पाय रेस टू जीरो क्या एका अंसर, वान, अभी मैं भी मैंने बता था कि अधार कुछ भी हो घात अगर जीरौ है तो सलसरों होता है inside five FAR nominees two one हो जल्दी बुलिये है था rate two foreign five-면 heating आगर उसे तरह थे दो होता है तो पांच गुड़े पांस लिखेंगे पांच गात Went पांच गुड़े पांच गुड़े पांच लिकेंगा जब पांच गाते एक तो व्हांच अदेखा अगा पाँच ऑएगा अगर गाते एक है तो जो अधार है वही अंसर आता है पिर यहां देखो पांच गुड़े शाथ है तो यहां पर देखो इसकी तीन को अगर अंदर ले ले पांच गुड़े साथ घाते तीन है तीन तीन को अंदर ले तो क्या हो जाएगा दो है क्या अच्छा सॉरी ओ इंक के वज़ा से तीन दिखा है मुझे सॉरी सॉरी टू है तो तू को अगर हम लोग अंदर ले तो क्या होगा सॉरी सॉरी में तो आप पांच बटे साथ गाते तीन है तो आप यह कैसे करेंगे इधर भी सेम वैसे ही कि यह बाक्स में क्या आएगा तीन तो यह लोग ने लिख दिया है कि यह इस इधर पांच आजाएगा इस बॉक्स में इस बॉक्स में कि साथ आजाएगा कि फिर देखो यहां पे 5 बटे 7 जाते माइनस 3 यह उनके मांउस depending ay कि इप Digital तो यह हो जाएगा साथबसे पांच इंसरों आप प्टा नाम भी पता दिए करो मुझे पता नहीं चल पाता किसने बोला कि विजे नाम लेकर सावाशी देना अच्छा लगता है किसने बोला साथ बटे पांच अभी कि पाल शुती वेरी गुड शुती विटा शाबाश कि अब चरी आगे को शुरू कर देते हैं कि देखो कि अभी तक हम लोग कहात आसा देख रहे ने की देख यह तेटे लीक बटे कि अगर्य हो तब क्या होता है वह जरा समझ लेते हैं अगर संख्या का घात संख्या गातां का just गर इस allemaal संख्या का क्या मतलitaire होता जदा देख लेते हैं जैसे कि एक सब्याट समझ कि हम लोग ऐसे लिखना पड़ता है यह करणी में पचीज यह जो निशान है इसे करणी कहा जाता है तो यदि पचीज गाते एक बटे दो है तो इसे करणी में पचीज लिखा जा सकता है यानि पचीज गाते एक बटे दो और करणी पचीज यह दोनों बराबर है बात समझें इसे ऐसा भी बोल सकते हैं कि 25 का वर्ग मूल क्या बोलते इसको 25 का वर्ग मूल 25 गाते एक बटे दो है तो क्या बोलेंगे 25 का वर्ग मूल करणी 25 है ये भी 25 का वर्ग मूल इसे ही देखो ये अगर एक गाते तीन है तो एक गन्मूल कैसे लिखते है देखो ये जड़ा समझ लो ये वाला जैसे एक गाते एक बटे तीन है तो इसे हम लोग ऐसे लिखेंगे एक तीसरा गात इसको बोलते है एक गन्मूल भी बोल सकते है जैसे दो रहता है तो हम लोग वर्ग मूल बोलते है और एक नियाव याद रखो बटा जैसे दो है ना तो उसको हम लोग लिखते नहीं है जैसे ए घाते एक बटे दो था तो एक्चुली ऐसा लिखना चाहिए क्योंकि ये दूसरा गात है ये एक का दूसरा गात है तो इसको ऐसा लिखना चाहिए क्योंकि ये टू है इसलिए हाँ टू आएगा लेकिन नियम के अनुसार यहां 2 लिखते नहीं है तो root A लिखा जाता है लेकिन अगर 3 है जैसे A घाते 1 upon 3 है तो फिर इसे हम ऐसा लिखेंगे third root of A, English में इसे से पढ़ते हैं third root of A हिंदे में इसको ऐसा बोलेंगे A का घनमूल जैसे 2 रहता है तो वर्गमूल तीन रहता है तो घनमूल दो रहेगा तो वर्गमूल तीन रहेगा तो घनमूल क्यों क्योंकि जब किसी का घात 2 है तो हम लोग बोलते हैं ना वर्ग किसी का घात 3 है तो हम लोग बोलते हैं घन तो ऐसे यदर किसी का घात 1 बटे 2 है तो हम लोग उसको ऐसा लिखते है रूट करणी A करणी A यहां पर कुछ कोई नंबर नहीं है यह दो को V जैसा कर जो जो यहां दिख घरा है V जैसा कर इसके अंदर कोई नंबर नहीं है तो यह समझा जाता है कि abroad 2 है तो इसको पढ़ते कैसे है एक अगा वर्ग्मूल जब यहां two रहेगा तो एका वर्ग्मूल बोलेंगे फिर जैखो एक हाते एक बटे तीन है अगर तो यह कैसे हाँ पर v के अंदर तीन आजाएगा वी के अंदर देखो यहां पे क्या है चौसत घाते एक बटे तीन है चौसत घाते एक बटे तीन है तो इसे हम लोग करणी में कैसे लिखेंगे यह करणी का चिन्न बनाएंगे अब यह जो यहां वी जैसा आकार है यहां तीन होने के जैसे तीन लिख जाएंगे तो यह क्या हो गया चौशत का घंदमूल अब आप सब जानते हैं चौशत का घंदमूल क्या होता है टार चॉप सोला चौॉप चौषट कॉसटबक हन्मूल चार होता है तो यहां पर एक करनी हट जायेगी कि एइसा यह 3 गाते 5 दिया तो इसको 3 का पांचवा घाथ बोलेंगे और 3 का पांचवा घात यानि तीन गोड दीन गोड दीन गोड दीन ऐसे पांच बार और तीन का पाचवा घात het 243 है इसको कैसे पढ़ेंगे तीन का पाचवा घात कितना है 243 कि और इस से का उल है तो अनृभोत हम लिसे 25 का पाचवा मूल k/. कि दोनों उल्टा दिया है दोनों तीन का पाच्वा घाथ 243 है अब अगर इसका उल्टा लिखना पड़े तो कि इसको हम लोग ऐसा लिखेंगे कि 243 का पाच्वा मूल 3 है कि तीन घाते पांच 243 था यह इसको ऐसा भी आप समझ सकते हो मैं रोड़ बूप में आपको बताता हूँ क्या था देखो तीन घाते पांच 243 था किताब में तीन घाते पांच 243 था तो अब यह पांच को अगर मैं हटाओं हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा तीन घाते पांच एसमें एक बटे पांच से गुड़ा कर दो तो दूसरी तरब भी यही करना पड़ेगा 243 है इधर भी एक बटे 5 से गुड़ा कर दो तो पांच पांच कड़ जाएगा तो क्या बचेगा 3 बचेगा 3 गातए 1 यानि 3 । önem n बच बें पाच 25 तो ईक बच पांच यानि सामें कि और थींतल्थ दोनों चिए समझ लो amas कई कोई डाउट हो तो मैं को रोख के कभी भी पूछ सकते हैं समझ गया तो आगे बढ़ें कि माइक आफ करके बोला करो बेटा कुछ पूछता हो उधारन देख लेते हैं 128 घाते एक बटे साथ है तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे 128 का सातवा मूल एक बटे साथ है ना इसलिए सातवा मूल अच्छा बताओ इसको कैसे पढ़ोगे बताइए 900 घाते 1 बटे 12 है तो हे शबबाश 900 का बारवा मूल अच्छा अभी एक दज़ घाते 1 बटे 5 बराबर x है तो इसका मतलब एक गाते 5 कितना होगा कि यह दस घाते एक बटे प्यानी कि दस का पांचवा मूल एक्स है तो फिर एक्स घाते पांच कितना होगा दस होगा शाबाज शाबाज एक घाते पांच कैसे आया इधर पांच यानि एक्स के उपर पांच से गुड़ा किया है इधर पांच तो इधर भी पांच से गुड़ा करेंगे तो पांच पांच कर जाएगा दस ही बचेगा आगे चलते हैं चलो घातांग का उप्योग करके नीचे दी हुई संख्या लिखिए घातांग का उप्योग करना है तो देखो मूल शब्द आएगा तेरा का पाच्वा मूल तो तेरा का पाच्वा मूल कैसे लिखेंगे हम लोग तेरा अब पांचवा मूल है इसलिए उपर आ जाएगा एक बटे पांच क्लियर अब क्या दिया है नौ का छठा मूल तो इसे कैसे लिखेंगे नौ का छठा मूल यानि नौ घाते एक बटे छे फिर क्या है अच्छा दस बजे मैंने किसी और को टाइम और क्लास में टाइम दिया है ऐसी आप लोग यह सवाल कर लोगे पुरा 3.1 का पहला पूरा कर लेना याद रखना वर्गमूल का मतलब एक बटे दो होता है वर्गमूल यानि एक बटे दो और घंमूल घंमूल यानि एक बटे तीन आठवा मूल है यानि एक बटे आठ सातवा मूल यानि एक बटे साथ तो 3.1 आप लोग खुझ से करना क्योंकि अब एक स्लास में पिरेड है अभी लेफ मत हो यह क्योंकि मैं यह रिकॉर्ड करने जा रहा हूं कि कितने लोग आये हैं हाँ एक दो चौदा लोग है कुल एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा लोग है यहां पर ठीक है तो चौदा लोगोंने मीटिंग अटेंड कि इसमें मैसेज कौन-कौन भेजिया है देखते हैं वह भी देख लेते हैं किसने किसने अपने प्रेज लोज, नंदनी कनोजिया, आइशा सलमानी और खुश्नुमा इतने लोग ने अपनी हाजरी दी हैं ठीक है वेटा तो यह होमा करना हो के बाई कि अटनी हैं ऊटना शबता हैं मैं वह हैं अटन्वाव मैं जडवीज़ दुश्नुमा झालो युश्नुमा वह ला आटने क्ट्स लावरी स्गवाज़बावर्वाब्ट नंगड़